Todo el mundo a guayar reggaetón.
तो इस तरह का स्टेटस बनाने के लिए सबसे पहले आपको अपने मोबाइल फ़ोन में alight motion एप्लीकेशन को डाउनलोड करके ओपन कर लेना है। अगर आपके पास ये एप्लीकेशन नहीं है तो इसका लिंक मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप इसे क्लिक करके डाउनलोड कर लेना। उसके बाद ओपन करेंगे, इस तरीके से इंटरफेस आएगा। ये जो स्टेटस मैंने अभी आपको बताया है, यहाँ पर आप अपने फ़ोटो को भी ऐड कर सकते हैं, जो कि आपको स्टेटस काफ़ी देखने में अच्छा लगेगा। ये जो इफेक्ट है ये काफ़ी यूनिक टाइप में है। तो आप इस तरीके से स्टेटस कैसे बनाएंगे, जो प्रोजेक्ट मैंने यूज किया है ये प्रोजेक्ट मैं आपको दे दूँगा, आप इनको कैसे क्लिक करके इंपोर्ट करेंगे वीडियो के लास्ट में आपको बता दूंगा, तो वीडियो को लास्ट तक देखते। सबसे पहले आप प्रोजेक्ट वाले ऑप्शंस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर आप Song Beat Mark वाले प्रोजेक्ट को ओपन कर लेना है, जो कि आपको 9 सेकंड का मिल जाएगा कुछ इस तरीके से। और यहाँ पर ये बीट है वो कैसे ऐड करनी है, मतलब कैसे फोटो को ऐड करना है, तो वो इस वीडियो में आपको कंटिन्यू बता दूंगा। यहाँ पर इस तरीके से प्रोजेक्ट आने के बाद आपको सबसे आगे आ जाना है, प्लस पर क्लिक करके आपको मीडिया पर क्लिक करना है और यहाँ पर आपको अपने फ़ोटो ऐड करने होंगे। तो आप जो भी फ़ोटो अपने ऐड करना चाहते हैं वो फ़ोटो आप ऐड करेंगे। मैं आपको एक बता देता हूँ, जो भी फ़ोटो आप ले रहे हैं, जो भी फ़ोटो आप यहाँ पर ऐड करने वाले हैं, आपको अपने फ़ोटो की जो साइज़ है वो बड़ी बड़ी साइज़ रखनी है कि फुल स्क्रीन रखनी है अपने फ़ोटो की साइज़, वही फ़ोटो आपको यहाँ पर ऐड करना है। तो मैं यहाँ पर कुछ फ़ोटो है वो मैं ऐड कर देता हूँ यहाँ पर आपको दिखाने के लिए। यहाँ पर मैं एग्जाम्पल के तौर पर आपको दिखा रहा हूँ, ठीक है। जैसे मैं ये वाला फ़ोटो सेलेक्ट किया, आपको प्लस पर क्लिक करना, फ़ोटो ऐड हो जाएगा। आपको 3 लाइन पर क्लिक करके यहाँ से आपको फिल कॉम्पोजिशन एरिया कर लेना है और उसके बाद आपको मूव एंड ट्रांसफर क्लिक करके इसको फोटो को फिट करना है और यहाँ से इसको जूम कर लेना है, ठीक है। उसके बाद आगे आएंगे, इस फोटो की साइज आप इस बीट तक रखेंगे तो इस बीट पर जाएंगे, फोटो पर क्लिक करना है, जस्ट आपको इस वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। उसके बाद आगे आएंगे, प्लस पर क्लिक करना है, मीडिया पर क्लिक करना है, दूसरे फोटो को लेना है और 3 लाइन पर क्लिक करके फिल कंपोजिशन एरिया करना है और मूव एंड ट्रांसफर थोड़ा सा जूम कर देना है। उसके बाद आगे आएंगे और अगली बीट पर जाएंगे, इस फोटो को हटा देंगे तो यहाँ से आपको इस तरीके से यहाँ पर फोटो की साइज बराबर हो जाएगी। वापस बीट पर जाएंगे, प्लस पर क्लिक करना है, मीडिया पर क्लिक करना है और दूसरे फोटो को ऐड करना है, 3 लाइन पर क्लिक करके फिल कंपोजिशन एरिया करना है। अगली बीट पर जाना है, फालतू फोटो को हटा देना है, वापस फोटो पर क्लिक करके आगे आएंगे, प्लस पर क्लिक करके मीडिया पर क्लिक करके और तीसरे फोटो को ऐड करना है, 3 लाइन पर क्लिक करके फिल कंपोजिशन एरिया करना है और फोटो को सही सेट करेंगे। अगली बीट पर जाएंगे, हटा देंगे। इस तरीके से आपको लास्ट तक सारे फोटो को ऐड कर देना है। बीट के हिसाब से आपको हर फोटो की साइज वो बीट के हिसाब से रखनी है, किसी भी फोटो की साइज वो कम ज़्यादा नहीं रखनी है, मतलब जितनी बीट की साइज आ रही है ना उतनी आपको हर फोटो की जो साइज़ है वो रखनी है। आप यहाँ पर बीट से आप जूम करके देख सकते हैं। तो इस तरीके से यहाँ पर मैं हर फोटो की जो साइज़ वो बीट के हिसाब से रख लेता हूँ। लास्ट तक जितनी फोटो आ रहे हैं सारे ऐड कर देता हूँ। तो गाइज़ यहाँ पर मैंने लास्ट तक फोटो ऐड कर दिया, हर फोटो के साइज वो बीट के हिसाब से मैंने रख ली है, जो कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। उसके बाद आपको यहाँ क्या करना है, इनमें आपको इफेक्ट डालनी होगी। तो जो सबसे पहले आपने फोटो ऐड किया, इस फोटो पर आपको क्लिक करना है, बीच में इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे और यहाँ से इसको डुप्लीकेट लेयर बना लेंगे, ठीक है। उसके बाद आपको आगे जाना है, आगे जाना है, आगे जाना है। यहाँ से आप जाएंगे, यहाँ पर देखिए मैंने डबल बीट लगा रखी है, अगर आप जूम करके सही से देखेंगे तो यहाँ से जो फोटो है इस फोटो पर आपको क्लिक करना, बीच में क्लिक करके डुप्लीकेट लेयर बना लेंगे। लास्ट तक जितने भी फोटो आने वाले हैं इन सारे फोटो को आप इस तरीके से क्लिक करके डुप्लीकेट लेयर बना लेंगे। तो मैं फटाफट इन फोटो पर क्लिक करता हूँ और यहाँ से इनको डुप्लीकेट लेयर बना लेता हूँ ताकि हम इनके अंदर डबल डबल इफेक्ट का यूज करेंगे तो वो सही तरीके से यहाँ पर ऐड हो जाएगी। तो सारे फोटो हो चुके हैं डुप्लीकेट लेयर। अब आपको करना क्या है, जहाँ से शुरू से आ जाना है और जो शुरू वाला फोटो है ऊपर वाला, इस फोटो पर आप क्लिक करेंगे, मूव एंड ट्रांसफर क्लिक करना है और इसको जूम आउट कर देंगे। फोटो की जो साइज है वो कम कर लेंगे और इस फोटो को बिल्कुल बीच में सेट कर देना है यहाँ पर इस फोटो के बीच में। तो इतना इसकी साइज काफ़ी है। उसके बाद आगे जाएंगे, आगे जहाँ से आपके डबल फोटो है वहाँ पर आप जाएंगे। तो यहाँ पर हमारे डबल फोटो है तो ऊपर वाले फोटो पर क्लिक करना है, मूव एंड ट्रांसफर से इसकी साइज को जूम आउट कर लेंगे और जूम आउट करके फोटो को बिल्कुल बीच में परफेक्ट सेट करेंगे। तो इस तरीके से आप इसको जूम आउट कर लेंगे। उसके बाद आगे आएंगे, दूसरी फोटो पर क्लिक करना है, इसकी साइज को भी यहाँ से आप जूम आउट कर लेंगे मूव एंड ट्रांसफर से और सही हो चुकी है। उसके बाद इसको सेट करेंगे और इसके जो पीछे फोटो है यानी कि ये नीचे वाला फोटो, इस पर आपको क्लिक करना है, मूव एंड ट्रांसफर, इसकी साइज को थोड़ा सा जूम कर लेना है, ठीक है। जूम करके आगे आएंगे और वापस जो तीसरा फोटो है इसको भी आप यहाँ से जूम आउट कर देंगे इस तरीके से। जूम आउट करके परफेक्ट सेट करेंगे। उसके बाद नीचे जो फोटो इसको भी थोड़ा सा जूम कर लेंगे। उसके बाद आगे आएंगे और इस वाली फोटो को आप यहाँ से जूम आउट करेंगे मूव एंड ट्रांसफर से। इस तरह से आपको लास्ट तक जितने भी आपने डबल फोटो ऐड किया ना, उन सारे फोटो की जो साइज है आपको कम कर लेनी है और नीचे वाला फोटो अगर क्रॉप होता है तो इसकी यहाँ से इसको जूम कर लेना है, ठीक है। ये आपको कर लेना है। इस तरीके से आपको इनको जूम आउट कर लेना है। तो मैं फटाफट इनको जूम आउट कर देता हूँ। उसके बाद इनमें कौन कौन सी इफेक्ट अप्लाई करनी है वो मैं आपको कंप्लीट बताऊँगा। और नीचे वाले फोटो को आप यहाँ से थोड़ा सा जूम कर लेंगे ताकि जो चेहरा है वो क्लियर तरीके से दिख जाएगा। तो आप अपने फ़ोटो को इस तरीके से सेट कर सकते हैं। और इस वाले फ़ोटो को भी मैं यहाँ से कर लेता हूँ जूम आउट, तो ये यहाँ पर हो चुका है। उसके बाद नीचे वाले फ़ोटो को आपको क्लिक करके यहाँ से इसको जूम कर लेना है ताकि फ़ोटो क्लियर दिख जाएगा। उसके बाद आपको लास्ट वाले फ़ोटो को इसको भी मैं कर देता हूँ यहाँ से जूम आउट और परफेक्ट सेट करेंगे और नीचे वाले फ़ोटो को थोड़ा सा जूम कर लेंगे। उसके बाद यहाँ से आप क्या करेंगे, बैक आ जाएंगे, यहाँ से बाहर आएंगे। जो दूसरा प्रोजेक्ट आपको देने वाला हूँ स्नैक इफेक्ट वाला, उस प्रोजेक्ट को ओपन करेंगे जो कि आपके सामने कुछ इस तरीके से ओपन हो जाएगा। ये प्रोजेक्ट मैं आपको नॉर्मल प्रोजेक्ट भी दे दूंगा और XML project भी दे दूंगा, आप क्लिक करके इंपोर्ट कर लेना। यहाँ पर आपको फर्स्ट में दो डबल फोटो मिलेंगे। तो ये जो फोटो है इसके नीचे जो फोटो है ये वाला, इस पर आपको क्लिक करना है, इफेक्ट पर क्लिक करना है, थ्री लाइन पर क्लिक करके कॉपी इफेक्ट करेंगे। उसके बाद यहाँ से आपको बैक आना है। बैक आने के बाद आप बीट मार्क वाले प्रोजेक्ट को ओपन करेंगे, नीचे स्लाइड करेंगे। यहाँ पर फर्स्ट में हमने डबल फोटो ऐड किए, तो जो डबल फोटो है उसके नीचे वाला जो फोटो है ये वाला, इस पर आपको क्लिक करना है, इफेक्ट पर क्लिक करना है, थ्री लाइन पर क्लिक करके पेस्ट इफेक्ट कर देना है। उसके बाद डायरेक्ट यहाँ से आपको बैक आना है, वापस आपको स्नैक इफेक्ट वाले प्रोजेक्ट को ओपन करना है और यहाँ पर जो सेकंड नंबर पर जो ऊपर वाला फोटो इस पर आपको क्लिक करना है, इफेक्ट पर क्लिक करना है, थ्री लाइन पर क्लिक करके कॉपी इफेक्ट करेंगे। उसके बाद यहाँ से बैक आएंगे, बीट मार्क वाले प्रोजेक्ट को ओपन करेंगे नीचे स्लाइड करेंगे, ये जो ऊपर हमने फोटो ऐड किया इस फोटो पर आपको क्लिक करना है, इफेक्ट पर क्लिक करना है, थ्री लाइन पर क्लिक करके पेस्ट इफेक्ट कर देना है। तो इस तरीके से यहाँ पर इफेक्ट पेस्ट हो जाएगी। उसके बाद यहाँ से बैक आएंगे, वापस आपको स्नैक इफेक्ट वाले प्रोजेक्ट को ओपन करना है। अब यहाँ पर आपको बीच में ये वाला एक फोटो मिलेगा, यहाँ पर आप देख सकते हैं। तो इस फोटो पर आपको क्लिक करना है, इफेक्ट पर क्लिक करना है, थ्री लाइन पर क्लिक करके कॉपी इफेक्ट करेंगे। उसके बाद यहाँ से आपको बैक आ जाना है और वापस आपको Song Beat Mark वाली प्रोजेक्ट को ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद ये फर्स्ट में जो डबल फोटो थे वो हमारे कंप्लीट हो चुके हैं और यहाँ पर हमने छोटे छोटे फोटो ऐड करके जो कि आप देखते हैं यहाँ पर आपको 1 2 3 4 5 6 फोटो यहाँ पर आपको मिल जाएंगे। तो आपको करना क्या है, इन 6 फोटो पर आपको इसी इफेक्ट को पेस्ट कर देना है। फोटो पर क्लिक करना, इफेक्ट पर क्लिक करना, थ्री लाइन पर क्लिक करके पेस्ट इफेक्ट कर देना। तो जितने भी ये 6 फोटो हमने यहाँ पर छोड़ दिए हैं अलग से, इन 6 फोटो पर आप इसी इफेक्ट को क्लिक करके पेस्ट करेंगे। तो मैं पेस्ट कर देता हूँ, उसके बाद आपको बताता हूँ कि क्या करना है। तो यहाँ पर मैंने 6 फोटो पर इसी इफेक्ट को क्लिक करके पेस्ट कर दिया, ठीक है। इस तरीके से आप देखें पेस्ट कर दिया है और ये फोटो रह गया तो इस पर भी मैं सॉरी हो गया है। अब आपको करना है क्या, यहाँ पर जो फर्स्ट वाला फोटो, ये वाला फोटो, इस फोटो की साइज आपको यहाँ तक रखनी होगी, इस डबल बीट तक, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। तो आपको करना है क्या, यहाँ तक इसकी साइज रखनी होगी। तो पहले इस फोटो पर आपको क्लिक करना है, मूव एंड ट्रांसफर क्लिक करना है, इसको यहाँ से आप जूम आउट कर देंगे, फोटो की जो साइज है वो कम कर लेंगे और जूम आउट करेंगे और इस फोटो को ऊपर सेट करेंगे यहाँ पर कॉर्नर पर। उसके बाद आगे आएंगे, यहाँ पर बॉर्डर एंड साइडों पर क्लिक करेंगे, इसको इनेबल करेंगे और स्ट्रोक पर क्लिक करेंगे, कलर पर यहाँ पर पीला कलर ले लेंगे और आगे आके इसकी साइज को इंक्रीज कर देंगे स्ट्रोक की 10 तक या 8 तक। उसके बाद इस फोटो को आप यहाँ पर सेट करेंगे इस तरीके से, ओके। उसके बाद यहाँ पर परफेक्ट हो चुका है। अब आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको जाना है इस वाली डबल बीट तक और ये जो फोटो है यहाँ पर ये रहा नीचे, इस पर आप क्लिक करेंगे, डायरेक्ट आपको इस वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। तो उस वाले जो ये जो फोटो है इसकी साइज यहाँ तक हो जाएगी, ठीक है, यहाँ तक हो जाएगी। उसके बाद आपको ये दूसरा फोटो है, इस पर आपको क्लिक करना है, मूव एंड ट्रांसफर, इसको भी आप यहाँ से जूम आउट करेंगे, इस तरीके से आप जूम आउट करेंगे। जूम आउट करने के बाद इस फोटो को जस्ट आप यहाँ पर सेट करेंगे, इसके पास में यहाँ पर लाएंगे, आगे आएंगे, बॉर्डर एंड साइडों पर क्लिक करेंगे, इसको इनेबल करेंगे, स्ट्रोक पर क्लिक करेंगे। अब आप दूसरा कलर ले लेंगे, तो यहाँ पर मैं रेड कलर लेता हूँ। उसके बाद आगे आके इसकी साइज को इंक्रीज कर देना है 8 9 तक, 8 तक काफ़ी है। उसके बाद आगे आएंगे और इस फोटो को परफेक्ट आप यहाँ पर सेट कर देंगे, ठीक है। अब आपको क्या करना है, इस फोटो पर क्लिक करना है और यहाँ पर आप जाएंगे डबल बीट पर। डबल बीट पर जाने के बाद जस्ट आपको इस वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है, तो इस फोटो की साइज भी उतनी हो जाएगी। अब आपको जो तीसरा फोटो इस पर आपको क्लिक करना है और मूव एंड ट्रांसफर क्लिक करना है, इसको यहाँ से आप कर लेंगे जूम आउट, जूम आउट करेंगे और ज़्यादा जूम आउट करेंगे और उसके बाद जो तीसरा फोटो हमने यहाँ पर ऐड किया इस फोटो पर आप लाएंगे, यहाँ पर आगे आएंगे, बॉर्डर एंड साइडों से बॉर्डर को इनेबल करेंगे, स्ट्रोक पर क्लिक करेंगे और कोई दूसरा कलर ले लेंगे, गुलाबी ले लेते हैं, आगे आएंगे, इसकी साइज को इंक्रीज कर देंगे। उसके बाद आगे आएंगे, इस फोटो पर क्लिक करके रखना है, डबल बीट पर जाना है और जस्ट आपको इस वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पर दो फोटो और रह गए, यानी कि ये जो फोटो है 5 फोटो, इनकी साइज आपको इस बीट तक रखनी होगी। तो इस फोटो पर आपको क्लिक करना है, मूव एंड ट्रांसफर को जूम आउट करेंगे जूम आउट करेंगे और जो हमने फोटो ऐड किया जस्ट आप इस फोटो के नीचे आप इसको लाएंगे यहाँ पर, ओके, इस तरीके से लाएंगे। उसके बाद आगे आएंगे, बॉर्डर एंड साइड पर क्लिक करेंगे, इसको इनेबल करेंगे, स्ट्रोक पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर हम ये वाला कलर ले लेते हैं। उसके बाद आगे आना है, इसको इंक्रीज कर देना है। उसके बाद यहाँ पर आप आगे आएंगे, इसके यहाँ पर जाएंगे, इस पर क्लिक करके रखना है और यहाँ पर जाना है डबल बीट पर और जस्ट आपको इस वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है, इसकी साइज भी उतनी हो जाएगी। अब आपको ये वाला फोटो ला लास्ट, इस पर आपको क्लिक करना है, मूव एंड ट्रांसफर इसकी साइज को यहाँ से इसको जूम आउट कर देना है और जूम आउट करेंगे और जूम आउट करने के बाद जस्ट आप यहाँ पर इसको सेट करेंगे, ओके। उसके बाद आगे आएंगे, स्ट्रोक पर क्लिक करेंगे, इसको इनेबल करेंगे और यहाँ से हम वाइट कलर ले लेते हैं। उसके बाद आगे आएंगे, इसकी साइज को इंक्रीज कर देंगे और आगे आना है, इस फोटो पर क्लिक करके रखना है, डबल बीट पर जाना है और जस्ट आपको इस पर क्लिक कर देना है। अब ये जो एक फोटो और आ गया है, इसकी साइज को कोई छेड़छाड़ करने की जरूरत नहीं है, सिर्फ इस फोटो पर क्लिक करना है, इसको यहाँ से जूम आउट कर लेना है, ठीक है। सॉरी, इसको यहाँ से हम जूम आउट कर लेते हैं और इस फोटो को इसको जूम आउट करेंगे और इस फोटो को जस्ट आप यहाँ पर कॉर्नर पर ले लेंगे। अगर यहाँ पर फोटो की साइज़ ज़्यादा नहीं आती है तो आप इनको अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं। उसके बाद आगे आएंगे, बॉर्डर एंड साइड पर क्लिक करेंगे, इसको इनेबल करेंगे, स्ट्रोक पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर हम दूसरा कलर लेते हैं पीला वाला। उसके बाद आगे आना, इसकी साइज़ को इंक्रीज कर देना है और अब आपको कुछ भी छेड़छाड़ नहीं करनी। ये फोटो जिस तरीके से इफेक्ट आएगी उस तरीके से यहाँ पर इस तरीके से दिखेंगे। और अब आपको करना क्या है, यहाँ से आपको बैक आना है और स्नैक इफेक्ट वाले प्रोजेक्ट को ओपन करना है, लास्ट में जाना, लास्ट में आपको डबल फोटो मिलेंगे। जो डबल फोटो है उसके जो नीचे वाला फोटो ये वाला, इस फोटो पर आपको क्लिक करना है, इफेक्ट पर क्लिक करना है, थ्री लाइन पर क्लिक करके कॉपी इफेक्ट करेंगे। उसके बाद यहाँ से बैक आएंगे, बीट मार्क प्रोजेक्ट में आने के बाद आपको लास्ट में जाना है, यहाँ पर जहाँ से यहाँ पर हमने फोटो ऐड कर दिए तो यहाँ पर डबल फोटो आ रहे हैं, तो आपको क्या करना है, नीचे वाले फोटो पर क्लिक करके उस इफेक्ट को इस तरीके से क्लिक करके पेस्ट कर देना है। उसके बाद दूसरे फोटो पर भी क्लिक करना है, नीचे दूसरा जो डबल फोटो है उसके नीचे वाले फोटो, यानी कि यहाँ तक जितने भी नीचे नीचे वाले जितने भी फोटो आ रहे हैं लास्ट तक, उन सारे नीचे नीचे वाले जितने भी फोटो हैं उन पर आपको इसी इफेक्ट को सेम पेस्ट कर देना है। मैं क्लिक करके पेस्ट कर देता हूँ। पेस्ट करने के बाद आपको यहाँ से बैक आना है, स्नैक इफेक्ट वाले प्रोजेक्ट को ओपन करना है, बिल्कुल लास्ट में जाना है, ऊपर जो फोटो है ये वाला, इस फोटो पर आपको क्लिक करना है, इफेक्ट पर क्लिक करना है, थ्री लाइन पर क्लिक करके कॉपी इफेक्ट करेंगे। उसके बाद यहाँ से बैक आएंगे, Song Beat Mark वाले प्रोजेक्ट को ओपन करना है। अब आप यहाँ से आगे जाएंगे, आगे जाएंगे, जहाँ से आपके डबल फोटो है तो यहाँ से हमारे डबल फोटो है, तो ऊपर वाले जितने भी फोटो हमने छोड़ दिए हैं छोटे छोटे जितने, उन सारे फोटो पर आप क्लिक करके इसी इफेक्ट को पेस्ट कर देंगे तो उसमें काफ़ी गजब तरह की जो इफेक्ट वो अप्लाई हो जाएगी। यहाँ पर इस तरीके से इफेक्ट लग जाएगी। तो लास्ट तक जितने फोटो आने वाले हैं उन सारे फोटो पर आप इसी इफेक्ट को पेस्ट कर देंगे। उसके बाद आपका स्टेटस पूरी तरीके से कंप्लीट बन चुका है, आपको कुछ भी फालतू ऐड करने की जरूरत नहीं है। सेटिंग के पास वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, वीडियो को सिलेक्ट करके एक्सपोर्ट पर क्लिक करेंगे।